मालारानी गांव पालिका पहाड़ी क्षेत्र में स्थित एक पालिका है जो लुम्बिनी प्रांत के अंतर्गत अर्घाखांची जिले के छह स्थानीय स्तरों के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित है। इस गांव पालिका केंद्र मालारानी तीन खंदह ढुंगाड़े में है। यह गांव पालिका नौ वार्डों में विभाजित है। इस गांव पालिका की सीमाएं पूर्व में छत्रदेव गांव पालिका, पश्चिम में भूमिका स्थान नगरपालिका और प्यूठान जिले, उत्तर में प्यूठान और गुल्मी जिले और दक्षिण में संधिखर्क और भूमिका स्थान नगरपालिकाओं तक फैली हुई हैं। अर्घाखांची जिले में कई पर्यटन क्षेत्र हैं। मालारानी मंदिर उन महत्वपूर्ण पर्यटन क्षेत्रों में से एक है। मालारानी गांव के वार्ड तीन एवं छह की सीमा पर स्थित मालारानी मंदिर प्राकृतिक एवं धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जा सकता है। मालारानी मंदिर अर्घाखांची मुख्यालय संधिखर्क से लगभग सत्रह किमी की दूरी पर स्थित है। ये मंदिर प्रकृति का एक खूबसूरत उपहार है। अर्घाखांची जिले में कई पर्यटन क्षेत्र हैं। मालारानी मंदिर उन महत्वपूर्ण पर्यटन क्षेत्रों में से एक है। मालारानी गांव के वार्ड तीन एवं छह की सीमा पर स्थित मालारानी मंदिर प्राकृतिक एवं धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जा सकता है। मालारानी मंदिर अर्घाखांची मुख्यालय संधिखर्क से लगभग सत्रह किमी की दूरी पर स्थित है। ये मंदिर प्रकृति का एक खूबसूरत उपहार है। यह मंदिर समुद्र तल से लगभग 2100 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और हरियाली से घिरा हुआ है। मालारानी मंदिर अत्यंत सुंदर है, जो पूर्व में खन्नदह बाजार, पश्चिम में हंसपुर, उत्तर में हाड़हाड़े और दक्षिण में बागी के बीच स्थित है। मंदिर के पास ही एक गुफा है, जहां एक संत बैठकर ध्यान करते थे। मध्य पहाड़ी लोकमार्ग की खन्नदह हंसपुर सड़क मंदिर और शहर को जोड़ती है। पैराग्लाइडिंग की संभावना वाली घेरा लेख के उत्तर पूर्व में मालारानी देवी का मंदिर है। आस्था की देवी माला रानी के दर्शन के लिए सीढ़ियों से होते हुए आप माला रानी मंदिर के मंत्रों से मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। धार्मिक मान्यता है कि माला रानी मंदिर की स्थापना उनके नाम पर की गई थी, क्योंकि तत्कालीन अर्घा राजा की भांजी का नाम माला था और उन्हें दूसरे राज्य की रानी माना जाता था। धार्मिक मान्यता है कि इसी नाम पर माला रानी मंदिर की स्थापना की गई थी। माला रानी मंदिर से थोड़ा नीचे गुरस की तलहटी का पानी है और यह पानी कभी नहीं सूखता है और इस पानी को मन चिंते पानी भी कहा जाता है, क्योंकि अगर यह पानी मंदिर में चढ़े तो मन की इच्छा पूरा करता है। माला रानी मंदिर में लोग अपने मन की इच्छा पूरी करने की शक्ति पाने के लिए आते हैं। अब भी लोग मंदिर में इसलिए आते हैं क्योंकि अगर वे मन्नत मांगेंगे तो वह पूरी होगी। माला रानी मंदिर के दर्शन के बाद एक अलग ही आनंद की अनुभूति होती है।
प्रत्येक रविवार को मंदिर में विशेष पूजा होती है। हर साल बैसाख पंचमी, दसई के त्रयोदशी में भव्य सराय नाच होता है और मंदिर के पंचमी जैसे शुभ अवसरों पर भी पूजा की जाती है। हर साल शिवरात्रि के दिन पांच हजार से ज्यादा श्रद्धालु अलग-अलग जगहों से दर्शन के लिए आते हैं। मालारानी मंदिर से लगभग एक किमी ऊपर एक प्राचीन मंदिर का स्थान है, जहां अब मंदिर बना हुआ है। मूल मंदिर के अवशेष अभी भी देखे जा सकते हैं। उक्त स्थान से दक्षिण दिशा में अर्घा मंदिर दिखाई देता है। उक्त स्थान से अर्घा मंदिर का दर्शन होता है। वहां एक बहुत बड़ी पहाड़ी है। उक्त पहाड़ी के मध्य भाग में छरछरे नामक स्थान है। एक किंवदंती है कि केवल धर्मात्मा व्यक्ति ही वहां का पानी खा सकता है, जहां अभी भी पानी है। Thanks for watching my video. Don't forget to subscribe my YouTube channel.